हेलो बच्चों, welcome back to our channel easy way to study. बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं Class 8 की साइंस Subject की Worksheet No 4। बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना स्टूडेंट नेम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने क्लास टीचर का नेम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चों आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएँ जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आती है आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और बच्चों अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो उन्हें लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet का टाइटल है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। बच्चों जैसे कि आपको याद है, पिछले वीक हमने साइंस में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में ही पढ़ा था, तो ये है उसके आगे का भाग। वो हमारी Worksheet कहती है Pinky's brother had high fever last night. Pinky के भाई को कल रात काफ़ी तेज़ बुखार था। He was also suffering from stomach ache and vomiting. उसको पेट दर्द और उल्टी भी हो रही थी। Her mother took him to doctor. Doctor said that an antibiotic tablet और an injection needs to be given. तो उसकी मम्मी उसे डॉक्टर के पास ले गई और डॉक्टर ने कहा कि या तो एक एंटीबायोटिक की टैबलेट या फिर एक इंजेक्शन देना पड़ेगा। अब बच्चों एंटीबायोटिक्स क्या होती हैं? एंटीबायोटिक्स सेप्रोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन और penicillin are medicine made from micro organisms like bacteria और fungus. These antibiotics either kill और stop the growth of disease causing micro organisms. बच्चों जो एंटीबायोटिक्स हैं इन्हें हम बैक्टीरिया या फिर फंगस से बनाते हैं। और ये एंटीबायोटिक्स क्या काम करते हैं? यह हमारे बीमारी पैदा करने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को, कीटाणुओं को या तो रोक देते हैं या फिर उन्हें ख़त्म कर देते हैं। इसके बाद बच्चों we can also control many diseases in plants and animals with the help of antibiotics. हम बच्चों प्लांट्स और एनिमल्स में भी काफ़ी सारी बीमारियों को ख़त्म कर सकते हैं एंटीबायोटिक्स की हेल्प से। Penicillin was the first antibiotic discovered by Alexander Fleming. बच्चों हमारे वर्ल्ड की first antibiotic penicillin Alexander Fleming द्वारा डिस्कवर की गई थी। You must have heard about pulse polio vaccine और कोरोना वैक्सीन In न्यूज़पेपर और टेलीविजन। आप सभी ने पल्स पोलियो वैक्सीन या फिर कोरोना वैक्सीन के बारे में अखबार या फिर टीवी में पढ़ा ही होगा। Vaccination is the process in which the dead और inactive micro organisms और their product similar to disease causing micro organisms are injected और introduced In our body. Vaccination क्या होता है बच्चों? इसमें कुछ मृत या फिर इनएक्टिव माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हमारे शरीर में छोड़ा जाता है। This helps the body to prepare its defence mechanism to be able to fight against the diseases in future. यह हमारी बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म यानी एंटीबॉडीज को फ्यूचर के लिए प्रिपेयर होने में हेल्प करता है। Thus makes us immune against the diseases. और इस तरह हमारे शरीर में इन बीमारियों के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता पैदा कर देता है। Small children are vaccinated at young age so that their body prepare itself to fight against the diseases. छोटे बच्चों को काफ़ी छोटी उम्र में ही ये वैक्सीन दे दी जाती है ताकि उनका शरीर इन बीमारियों से लड़ने के लिए तैयार हो सके।
Edward Jenner discovered the vaccine for smallpox for the first time. Edward Jenner ने स्मॉल पॉक्स की फर्स्ट टाइम वैक्सीन बनाई थी। आगे चलते हैं। इसके बाद बच्चों हमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं दी गई इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे। चलिए देखते हैं In क्वेश्चंस के आंसर्स। बच्चों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट आर एंटीबायोटिक्स? तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं antibiotics spiramycin, tetracycline and penicillin, ये बच्चों एंटीबायोटिक्स के एग्जांपल्स हैं। Are medicine made from micro organisms like bacteria और फंगस। सेकंड क्वेश्चन है who discovered antibiotics for the first time? तो बच्चों आपने अपनी Worksheet में देखा, हमें इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई थी कि हमारी फर्स्ट एंटीबायोटिक डिस्कवर की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। तो हम आंसर लिखेंगे Alexander Fleming discovered antibiotics for the first time. चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how does an antibiotic work? एक एंटीबायोटिक कैसे काम करती है? तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं these antibiotics either kill और stop the growth of disease causing micro organisms. Next question, what is vaccination? Can you ask your parents and write the name of few vaccines that were given to you? यानी वैक्सीनेशन क्या होता है और क्या आप अपने पेरेंट्स से पूछकर ये बता सकते हैं, लिख सकते हैं कि आपको कौन सी कौन सी वैक्सीन्स लगाई गई थी। तो बच्चों इसके फर्स्ट पार्ट का आंसर होगा vaccination is the process in which the dead और inactive micro organisms और their product similar to disease causing micro organisms are injected और introduced in our body. And second part के लिए बच्चों आप इसे अपने पेरेंट्स से पूछ के इसका आंसर लिख सकते हैं। जैसे मेरे को कुछ वैक्सीन लगी थी उसके अकॉर्डिंग मैंने इसका आंसर दिया है। Some of the vaccines given to me are polio vaccine, जिसे हम बोलते हैं inactivated polio vaccine IPV, hepatitis B, rotavirus and measles. बच्चों आप इसका आंसर अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं कि आपको कौन सी कौन सी वैक्सीन दी गई हैं। ये बच्चों हमारी Worksheet का लास्ट क्वेश्चन था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पे कंप्लीट होती है। आई होप आप सभी को ये अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.